Hello friends, welcome to Shashi blogs. Friends, आज के इस वीडियो में हम लोग इतने सारे टॉपिक पे बात करने वाले हैं, जिसमें कि जो ये पहला टॉपिक है ओबीसी का कट ऑफ जनरल यूआर से ज़्यादा जाएगा क्या, ये अभी मार्केट में अहम चल रहा है। तो इसका आंसर क्या होगा, नहीं, कभी भी ओबीसी का जो कट ऑफ है वो जनरल और यूआर से ज़्यादा नहीं जाता। हाँ, ईडब्ल्यूएस से ज़्यादा जा जा सकता है और जाता भी है, लेकिन जो जनरल और यूआर से है उससे ज़्यादा कट ऑफ नहीं जाता है। तो उसके बारे में हम इसी वीडियो में डिटेल में देखेंगे और साथ ही में इस वीडियो में हम लोग ये भी देखेंगे कि आंसर की का डेट कब आने वाला है, आंसर की कब आएगा, उसके बाद रिजल्ट कब आएगा, उसके बाद ये भी देखेंगे फिजिकल जो है वो कब होगा, उसके बाद ड्राइविंग टेस्ट कब होगा। सारे के सारे ये टॉपिक आज के इसी वीडियो में हम लोग क्या देखने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम आप लोगों को बता दें कि जो दिल्ली पुलिस का ड्राइवर का जो वैकेंसी है वो 1400 टोटल पोस्ट 1411 है। ये भी मार्केट में अभी चल रहा होगा, चल रहा था कि सर 1411 नहीं, कोई 2700 कोई 2300 ऐसे बोल रहा था, कोई ऐसा कुछ नहीं है। जो अपना वैकेंसी है 1411 है और जो एक्स सर्विसमैन का है उसका है 141 और जो नॉर्मल है वो 1270 है। जो नॉर्मल स्टूडेंट दिए हैं एक्स सर्विसमैन का 141, ये अलग है। और इसमें हम इसका कटअप तो हम बताए ही थे कि जो जो मिनिमम क्राइटेरिया रखा गया है ना क्वालिफिकेशन का, अगर वो पेपर पास कर लेते हैं ना, जितना भी एक्स सर्विसमैन जो पेपर दिए हैं तो वो सब पास हो जाएंगे। ओके, उनको फिजिकल के लिए बुला लिया जाएगा। लेकिन इसके लिए जो ओपन वाला है, जो ओपन सोर्स है, इसमें आपको क्या कटअप है, तो कटअप पे तो हमें स्पेशल वीडियो लाए ही थे। और आज हम लोग देखेंगे कि ये मतलब कट ऑफ कैसे तैयार किया जाता है, जनरल का कट ऑफ हाई क्यों रहता है, तो ये सब देखेंगे। तो सबसे पहले देखिए कि 1270 पे हम लोगों को फाइट करना है और इसका 20 गुना क्या फिजिकल में बुलाया जाएगा, कितना, 1270 का 20 गुना, न कि 1411 का। 1411 में क्या है 141, ये तो 141 एक्स एक्स सर्विसमैन है, तो इनको तो एक अलग ही ग्रुप है। और जो ओपन ग्रुप है वो कितना है, 1270 है। ओके, तो इसमें जो स्टूडेंट वगैरह है एक सर्विसमैन छोड़ के, तो वो 1270 पे ही फाइट करेंगे। तो चलिए देखते हैं कैसे है। जैसे देख देखिए कैटेगरी वाइज हम लोग देखते हैं, कैटेगरी वाइज वैकेंसी कितना है, तो जनरल का 543 1270 में से, और एक सर्विसमैन का हम हटा ही दिए क्योंकि उनका तो सिलेक्शन होगा ही, तो अगर डॉक्यूमेंट उनका सही होगा तो अगर मेहनत किए हैं तो सिलेक्शन सारे एक सर्विसमैन वाले को हो जाएगा। ओके, और ओपन वाले पे हम बात कर रहे हैं, किस पे, ओपन वाले पे। तो देखिए क्या है, जनरल यूआर का जो पोस्ट है ओपन वाले में 543, तो इसका 20 गुना कितना, 10,860 स्टूडेंट मतलब आएंगे। उसके बाद ईडब्ल्यूएस का एक सौ एक सौ अट्ठाईस है और इसका कितना है फिजिकल के, ये देखिए पोस्ट है और ये पीएसटी फिजिकल स्किल टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा इतना स्टूडेंट का। उसके बाद ओबीसी 318 जो कि फिजिकल के लिए कितना 360 बुलाया जाएगा। वही एससी दो सौ छत्तीस पोस्ट है, तो फिजिकल के लिए कितना बुलाया जाएगा, सैंतालीस सौ बीस।
उसके बाद एसटी का 45 सीट है, तो इसमें फिजिकल के लिए कितना 9 से स्टूडेंट को बुलाया जाएगा, यानी कि टोटल ओपन सीट है वो 1270 है और एक सर्विसमैन का कितना है 141 है। ओके, और ओपन कितना है 1270। तो इसमें जो फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा वो पच्चीस सौ पच्चीस हजार चार सौ स्टूडेंट को बुलाया जाएगा। ओके, तो देखते हैं इसमें आप कटअप कैसे तैयार किया जाएगा, ये इंपॉर्टेंट है। जो लड़के कंफ्यूज है, स्टूडेंट है जो अपना स्टूडेंट कंफ्यूज है, तो वो कंफ्यूजन आज हम लोग दूर करते हैं। तो देखिए सबसे पहले तो ये है कि फॉर्म एडमिट कार्ड कितना आया था एक लाख चौरानवे हजार सात सौ चार। अभी आरटीआई एक स्टूडेंट फाइल किया था तो वो अभी एसएससी डाटा दिया है, वो डाटा के अनुसार बोल रहा हूँ, ये मतलब डाटा रियल है जो एसएससी दिया है। और जो एग्जाम में भाग लिए हैं वो एक लाख चौदह हजार छः सौ पंचानवे। तो यहाँ ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्या इतना स्टूडेंट भाग लिए हैं ना, तो यहाँ से कटअप तैयार किया जाएगा और किस प्रकार किया जाएगा और कैसे जनरल का कटअप हाई जाता है ये हम लोग देखते हैं। सबसे पहले एक लाख चौदह हजार छः सौ पंचानवे का रिजल्ट देखा जाएगा, जिसमें सबसे हाईएस्ट नंबर जिसका रहेगा एक लाख जो है ना एक लाख चौदह हजार छः सौ पंचानवे में से दस हजार जनरल यूआर। जनरल कहने का मतलब ये मत समझ लीजिएगा जनरल कैटेगरी जो जाति जनरल जाति के आते वो नहीं, यूआर है अनरिजर्वेशन, मतलब कि जो रिजर्वेशन में नहीं है तो वो सब आ जाते हैं इसमें। तो इसमें है कि जब आप इसमें जात पात नहीं देखा जाएगा, सीधा सबसे पहले जो सबसे ज़्यादा मान लीजिए ऊपर से पकड़ा जाएगा, सब सबसे ज़्यादा जो नंबर रहेगा ना उतना एक लाख चौदह हजार छः सौ पंचानवे स्टूडेंट में से दस हजार आठ सौ साठ स्टूडेंट को क्या कर लिया जाएगा, छाट लिया जाएगा। यानी कि दूध है, दूध के ऊपर क्या मलाई जमता है, तो मलाई को निकालना, तो वही है जो यूआर और जनरल है ना, ये एक तरह से क्या है कि वहाँ से मलाई निकाल लेते हैं। जो चौदह हजार कितना है एक लाख चौदह हजार छः सौ पंचानवे, तो एक लाख चौदह हजार छः सौ पंचानवे है, तो इसमें से क्या किए हैं कि वो मलाई निकाल लिए है। कितना मलाई निकाले हैं, तो जनरल वाला कितना है दस हजार आठ सौ साठ, तो कितना बचा देखिए एक, एक लाख चौदह हजार कितना छः छः सौ पंचानवे है, और माइनस कीजिएगा कितना, ये देखिए दस हजार आठ सौ साठ अगर माइनस कीजिएगा तो कितना एक लाख कितना बचेगा एक लाख तीन हजार आठ सौ पैंतीस, कितना एक लाख तीन हजार आठ सौ पैंतीस। यहाँ पे खेला होगा क्या, यहाँ पर खेला होगा, क्या खेला होगा ये देखते हैं। यहाँ इसमें से अब सिलेक्ट किया जाएगा जो कैटेगरी वाइज जो ई ई डब्ल्यू एस का कौन है वहाँ से ऊपर से नीचे तक लाया जाएगा। मान लीजिए ई डब्ल्यू एस में सबसे ज़्यादा अंक आ रहा है, वो छाटने मलाई छाटने के बाद एक लाख तीन हजार आठ सौ पैंतीस के बाद यहाँ पर जातिवाद आ जाता है, तो यहाँ से फिर खेला किया जाएगा। ई डब्ल्यू एस में यहाँ से पच्चीस सौ कितना है पच्चीस सौ साठ निकाला जाएगा। ओके, उसके बाद एक लाख कितना एक लाख तीन ए, तीन हज़ार आठ सौ पैंतीस में से। उसके बाद फिर ओबीसी का कितना निकाला जाएगा इसमें से, तिरसठ सौ साठ का, और एससी का कितना, सैंतालीस सौ बीस का है ना, सैंतालीस सौ बीस, और एसटी का नौ सौ का। तो समझ रहे हैं ना क्या होगा। जैसे देखिए सबसे पहले तो ये दूध है, कितना दूध है, इतना एक लाख चौदह हजार छः सौ पंचानवे। इसमें से क्या करेगा कि ये जनरल वाला है ना, तो जनरल वाला का दस हजार आठ सौ साठ यहाँ से क्रीम छाटा जाएगा। जो ये यहाँ से दस हजार आठ सौ कितना, दस हजार आठ सौ साठ यहाँ से क्रीम माइनस कीजिएगा तो ये कितना हो जाता है, एक लाख तीन हजार आठ सौ पैंतीस। इसमें से उसके बाद अब क्या किया जाएगा, एक लाख ती, तीन हजार आठ सौ पैंतीस में से क्या किया जाएगा, तो इसमें से अब कैटेगरी वाइज डिवाइस किया जाएगा, जिसका ज़्यादा नंबर रहेगा वो अनुसार छाटा जाएगा। मान लीजिए कि ईडब्ल्यूएस का जो है फिजिकल के लिए बुलाना है पच्चीस सौ साठ का, तो ईडब्ल्यूएस का इसमें से जितना भी पच्चीस सौ साठ का नंबर पूरेगा ना, ऊपर सबसे ऊपर से नंबर जोड़ा जाएगा और नीचे तक ए, मतलब बढ़ते से घटते क्रम में आया जाएगा, तो पच्चीस सौ साठ स्टूडेंट यहाँ से लिया जाएगा कि यहाँ से एक लाख तीन हजार आठ सौ पैंतीस से। और उसके बाद सेम ओबीसी का है कितना, तिरसठ सौ साठ, तो तिरसठ सौ साठ यहाँ मतलब यहाँ से कैटेगरी वाइज शुरू हो जाता है। इसलिए जनरल का जो कट ऑफ है हमेशा हाई जाता है, उसके बाद आ जाता है ओबीसी, क्योंकि ओबीसी का संख्या ज़्यादा है। संख्या किस आधार पर हम बता रहे हैं, तो एक आधार ये जो वोटिंग कराए थे, देख रहे हैं ना, वोटिंग जनरल का अठारह परसेंट, ये देख के लोग बोल रहे थे सर जनरल का कट ऑफ कम जाएगा क्या? नहीं, जनरल और अनरिजर्वेशन का कट ऑफ कम नहीं जाएगा, क्योंकि जो बताए हैं ना मलाई छाटने वाला जो सबसे ज़्यादा ऊपर है, चाहे कोई भी कैटेगरी का रहे। इसलिए ना बोला जाता है कि ओबीसी वाले भी जनरल में जाके फाइट कर रहे हैं। क्यों फाइट कर रहे हैं? क्योंकि वो मलाई में आ जाते हैं। ओके, और देखिए ईडब्ल्यूएस अठारह परसेंट ही, मान लीजिए सौ में से क्या अठारह, सौ में से अठारह क्या है जनरल है, तो अठारह ईडब्ल्यूएस है, और ओबीसी कितना है बयालीस। तो यहाँ पे क्या संख्या ज़्यादा है ना, लेकिन संख्या ज़्यादा होने से नहीं, ओबीसी है जो अधिकतर स्टूडेंट है जो कहाँ फाइट करते हैं, ओबीसी जनरल या एससी एसटी वाले भी कहाँ जनरल में पहले फाइट करते हैं, उसके बाद अपना कैटेगरी में आते हैं। ये कारण है कि जनरल का कट ऑफ हमेशा हाई रहता है। ओके, और लोग ये देख के कहते थे सर जनरल में तो संख्या कम है, जनरल में कट ऑफ कम जाएगा। नहीं, ये गलत है। जनरल का कट ऑफ हमेशा हाई गया है, जाता है, जा, जाएगा और जाता रहेगा। क्या जाता है, जाएगा और जाता रहेगा। उसके बाद ओबीसी का जाएगा क्योंकि यहाँ पर संख्या इसका क्या ज़्यादा है। उसके बाद किसका जाएगा, ईडब्ल्यूएस का। ईडब्ल्यूएस एस टी का मतलब एक दो नंबर का इधर उधर रहेगा, नहीं तो दोनों का सेम रहने वाला है। और एससी कैटेगरी का है तो कम जाएगा, क्योंकि देखिए नंबर ऑफ सीट भी ज़्यादा है और देखिए दो सौ दो सौ छत्तीस है, तो दो सौ छत्तीस और सैंतालीस सौ बीस, क्योंकि बीस गुना ना, बीस गुना अभ्यर्थी को बुलाया जाएगा फिजिकल स्किल टेस्ट के लिए, फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट के लिए, तो सैंतालीस सौ बीस को बुलाया जाएगा। तो देखिए, और आप लोगों को हम बता दें कि जो ये आंकड़ा है ना एक लाख चौदह हजार छः सौ पंचानवे, इसमें से मात्र चालीस हजार, लगभग चालीस हजार ही ऐसे है जो एक्टिव है, जो नहीं हमें ड्राइवर बनना है। चालीस हजार में जो मान लीजिए आप लोगों का कंपटीशन बीस हजार पे ही है, क्योंकि बीस हजार में ये भी है कि बनना है नहीं बनना है, बनना है नहीं बनना है। बीस हजार ऐसे स्टूडेंट है जो एक्टिव है, तो आपका फाइट कहाँ यहाँ रहेगा। इसलिए आप मेहनत कीजिए। इसलिए ना शुरू से हम बोलते आ रहे हैं कि इसमें भी क्या होगा कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो छट जाएंगे, मतलब बहुत सारे कारण के वजह से छट जाते हैं ड्राइविंग में, अच्छा या कोई भी सरकारी वैकेंसी में, खास के ड्राइविंग में, क्योंकि एच एम भी इसमें खोज रहा था क्या, H M V heavy motor vehicle licence, जो कि सबके पास नहीं रहता है। बहुत बहुत सारा ऐसे स्टूडेंट है जो एल एम बी मतलब एच एम बी के लर्निंग पर भी वो एग्जाम दे दिए हैं। ओके, तो वो ऐसा नहीं चलेगा, उनको रिजेक्ट कर दिया जाएगा। एच एम बी लाइसेंस भले एक्सपीरियंस नहीं खोज रहा था, मतलब ये नहीं खोज रहा था एक साल पुराना होना चाहिए दो साल पुराना, लेकिन एच एम भी आपके पास प्रॉपर लाई, प्रॉपर लाइसेंस होना चाहिए एक पार्टिकुलर जब से फॉर्म फिल हो रहा था उस डेट से पहले का। ओके, तो यही कारण है कि यहाँ पर कंपटीशन कम रहने वाला है। जो कटअप बताए हैं वही उसी के आसपास जाएगा, कटअप उससे ज़्यादा नहीं जाने वाला। हम बत जैसे ये कट वायरल हुआ था, तो ये केवल कट वायरल हुआ था कहाँ का बताइए, तो ये कट हुआ था चौवन दशमलव छः छः फीसदी यूपी और बिहार का। तो हम ओवरऑल नहीं बताए थे, अंठावन से साठ परसेंट ही है, इससे ज़्यादा नहीं है, और सही में अंठावन परसेंट ही स्टूडेंट है जो उपस्थित हुए थे। ओके, उसके बाद अब हम लोग देखते हैं, ये तो हो गया जो बारह सौ सत्तर पर ओपन वाला है, और ये एक सर्विस मैन एक सौ इकतालीस है, तो इनको तो हटा दीजिए, अपना फाइट कहाँ बारह सौ सत्तर, और कितना इसमें बुलाया जाएगा पच्चीस हज़ार चार सौ स्टूडेंट को पीईटी के लिए, फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट या फिजिकल स्किल टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। ओके, ये तो हो गया, यानी कि ओबीसी का कटअप जनरल से ज़्यादा जाने वाला नहीं है, क्योंकि जनरल क्रीम है, क्रीम ऊपर ऊपर छाट लिया जाता है। उसके बाद अब आता है दूसरा क्या है, आंसर की डेट कब है आएगा। तो हम आप लोगों को बता दें कि आंसर की आठ बाद ही आएगा, मतलब आठ नवंबर आठ दस पंद्रह के बीच आ जाएगा। ओके, तो क्यों पाँच छः को आ जाता, लेकिन क्या है बीच में फेस्टिवल भी आ गया ना, दिवाली है और सारा मतलब त्यौहार है, तो क्या है कि ये कारण से थोड़ा बहुत डिले होगा, दो से चार दिन, नहीं तो आ जाएगा आपको प-, मतलब पंद्रह तक आ जाएगा, मान ना लीजिए पंद्रह नवंबर से पहले ही दे देगा। ओके, उसके बाद रिजल्ट, तो रिजल्ट आपको क्या करेगा कि देखिए आंसर की दे देगा और रिजल्ट भी आपको दिसंबर के सेकेंड वीक या दिसंबर में आपको दे ही देगा। और क्यों देगा दिसंबर में? दिसंबर या मतलब दिसंबर में देगा ही। और फिजिकल टेस्ट के लिए कब बुलाया जाएगा? तो फिजिकल टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा आपको छब्बीस जनवरी बाद। छब्बीस जनवरी बाद यानी कि आपको फरवरी फर्स्ट या सेकेंड वीक से क्या होगा, फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट या फिजिकल स्किल टेस्ट होगा। क्यों? क्योंकि देखिए छब्बीस जनवरी है जो दिल्ली में मनाया जाता है, तो यहाँ पे फोर्स मतलब सब कहाँ चले जाते हैं, छब्बीस जनवरी में लग जाते हैं, जितने भी फोर्स है, बाहर से भी फोर्स मंगाना पड़ता है दिल्ली पुलिस को, तो इसलिए सब तो उसमें बिजी हो जाएंगे, तो फिर इधर कैसे करा लेंगे। तो नंबर भी ज़्यादा है यहाँ पे, जो स्टूडेंट है, तो कितना देखिए मान लीजिए अट्ठाईस हज़ार के करीब को पीईटी करवाना है, तो नंबर है ना अट्ठाईस हज़ार, छोटा नंबर नहीं ना होता है, अट्ठाईस हज़ार कोई छोटा नंबर नहीं ना, इसको फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट कराना है तो थोड़ा बहुत मतलब फोर्स वगैरह की ज़रूरत होती है, लेकिन सारे फोर्स कहाँ छब्बीस जनवरी में, तो मतलब संभाव, संभावित है कि छब्बीस जनवरी बाद भी हो, हो, बाद ही होगा, और कब फर्स्ट या सेकेंड वीक फरवरी है उस टाइम शुरू हो जाएगा। तो इसलिए आप लोगों को क्या करना है, पीईटी के लिए लग जाना है। अब अहम बात आ रहा है ड्राइविंग टेस्ट, तो आप लोगों को हम बता दें कि ड्राइविंग टेस्ट आपको अप्रैल मई में होगा, पक्का अप्रैल मई में। क्यों अप्रैल मई में? देखिए बारिश से पहले करवा लेगा, क्या जो ड्राइविंग टेस्ट है वो बारिश से पहले करवा लेगा, तो बारिश शुरू हो जाता है मई मतलब जून में हो जाता है ना, तो उससे पहले मतलब जून जुलाई तक मेडिकल उडिकल होगा, अगस्त तक आपका सिलेक्शन, ओके। तो इसलिए क्या होगा, अप्रैल मई में क्या होगा, ड्राइविंग टेस्ट होगा। तो अभी इंपॉर्टेंट बात आ रहा है, तो अभी क्या करना चाहिए, ड्राइविंग सीख लेना चाहिए क्या? नहीं, आप लोगों को अभी कोई कैंप ज्वाइन नहीं करना है। और कैंप कब ज्वाइन करना है इस पे हम एक स्पेशल वीडियो बनाएंगे, ये कैंप क्यों कब ज्वाइन करना है क्या। और इंटरव्यू के लिए तो एकदम टेंशन नहीं लीजिए, इंटरव्यू का तैयारी यही शशि ब्लॉग्स का जो यूट्यूब चैनल है यहीं पे कराया जाएगा जाएगा। जिस तरह बिहार पुलिस ड्राइवर का इंटरव्यू का तैयारी हुआ है, देख लीजिएगा आप प्लेलिस्ट में जाके सारा वीडियो वहाँ पे है। तो उसी तरह दिल्ली पुलिस का जो इंटरव्यू है पासिंग मार्क है, लेकिन पास होना तो अनिवार्य है ना, तो थोड़ा बहुत तो तैयारी करना पड़ेगा ना। तो वो तैयारी कहाँ चलेगा, यहीं शशि ब्लॉग्स का यूट्यूब चैनल पे चलेगा। और उसके बाद आप लोगों को बता दें, केवल कैंप के भरोसे रहिएगा जो हम ड्राइविंग सीख के और ड्राइविंग कर ले, वहाँ पास हो जाए, तो नहीं होगा ऐसा। आपको अभी से ही अपना मतलब आसपास जो गाड़ी वगैरह होगा उस पर आपको ध्यान देना पड़ेगा, चलाना पड़ेगा धीरे धीरे, क्योंकि आप 10 दिन में ड्राइविंग नहीं, ये स्किल का स्किल के ऊपर डिपेंड करता है। तो स्किल कब आता है, जब आदमी कंटिन्यू मेहनत करता है। तो धीरे धीरे अभी मेहनत कीजिएगा ना, फिजिकल तक आप अभी सबसे ज़्यादा फोकस करना है फिजिकल पे, और थोड़ा बहुत 10% भाग है जो ड्राइविंग पे भी फोकस कर लेना है। कब आपका जो कट ऑफ से अगर उससे ज़्यादा आ रहा है जो हम बताए थे तब करना है ये सब काम, ओके। और ये देखिए, जब आपके गाड़ी सीखना सबका एक मतलब क्या है कि ये ड्रीम रहता है जो हम ड्राइविंग सीख ले, तो वो ड्रीम के तहत आप लोग क्या कीजिए, धीरे धीरे अपना ही आसपास के, अगर आपके पास गाड़ी है तो चलिए ठीक है, और नहीं तो आसपास के कोई होंगे जिसके पास गाड़ी है तो कम से कम एक घंटा से आधा घंटा तो टाइम दे सकते हैं ना, तीस मिनट से एक घंटा तो टाइम दे सकते हैं ना। वहाँ जाके थोड़ा बहुत बोलिए भैया थोड़ा हमें भी चलाने को सिखाइए, थोड़ा पैसा ले हज़ार पाँच सौ तक कोई बात नहीं है, लेकिन यही आपको काम आएगा। सोचिएगा कि जब हम दस दिन में जाके और कैंप ज्वाइन करके ट्रेंड बन जाए तो नहीं होगा, आपको अभी से ही ध्यान देना पड़ेगा। खैर छोड़िए, इस पे हम एक स्पेशल वीडियो लाएंगे जिसमें ड्राइविंग मतलब ड्राइविंग टेस्ट के लिए के रिगार्डिंग और इंटरव्यू के रिगार्डिंग एक स्पेशल वीडियो लाएंगे। अभी क्या करना है, फिजिकल टेस्ट पे एकदम ध्यान दे देना। और ये कब होगा, फरवरी में होगा, पक्का फरवरी में ही होगा, उससे पहले नहीं हो सकता है। और तो इतने इतने सारे टॉपिक पे हम लोग बात कर लिए हैं। ओके, अगर आपको कोई भी डाउट है दिल्ली पुलिस ड्राइवर के रिगार्डिंग तो आपको क्या करना है, कमेंट बॉक्स में क्या करना है, कमेंट देना है, जो जो भी डाउट हो वो लिखना है। उसके बाद हमारा एक हेल्पलाइन नंबर है seven triple zero three double zero eight nine six. अगर ज़्यादा बड़ा डाउट है तो इस पर आप संपर्क कर सकते हैं, या seven five six four eight six four four five nine. Okay, इस पे आप संपर्क कर सकते हैं। ये व्हाट्सअप नंबर है, तो यहाँ पे आप मैसेज डाल सकते हैं, हम आपको रिप्लाई देंगे। जो भी डाउट होगा, हम आपको जो भी सहयोग होगा हमारी तरफ से वो हम करेंगे। ओके, तो क्या करना है, अगर वीडियो पर, अगर हमारे चैनल पे नए हैं तो क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो क्या करना है, क्या करना है, वीडियो को लाइक कर देना है और दोस्तों के बीच शेयर कर देना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।